हेलो नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं उंधियू, यानी सर्दियों की जो रेसिपी मैंने बनाई थी उसमें जाने वाले मुठिए की रेसिपी जो बहुत लोगों ने मुझसे पूछी थी। तो भाई ये है एक चूड़ी मेथी और उसमें थोड़ी मैंने धनिया ऐड की, इसे धो के काट लिया है और स्ट्रेनर से निकाल लिया है। अब हमें इसमें डालना है एक कटोरी बेसन और एक कटोरी गेहूं का आटा। यहाँ पर मैंने डाला है धनिया पाउडर एक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर मैंने थोड़ी कम डाली हुई है और ये मैंने यहाँ डाल दिया है थोड़ा सा अजवाइन और तिल और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं नमक और अब मैंने डाल दिया नींबू का रस। नींबू का रस नहीं हो तो आप इसमें खटाई के लिए डाल सकते हैं दही और यहाँ मैंने एक से डेढ़ चम्मच सूजी यानी रवा डाला है, इससे अच्छे बनते हैं मुठिए बहुत ज़्यादा। यहाँ पर दो से तीन चम्मच शक्कर डाल दी है और ये हमारा अब जा रहा है दो चम्मच के आसपास तेल और हमें इसका आटा लगा लेना है। आटा बहुत कड़ा नहीं लगाना है। यहाँ मैं मेथी ज़्यादा डालती हूँ, कुछ लोग मेथी कम और आटा और बेसन ज़्यादा डालते हैं, वो मुझे कम पसंद है, इसलिए मैं कुछ इस तरह का आटा लगाती हूँ। और आटे में कई लोग सोडा डालते हैं, जो मुझे कम पसंद आता है तो मैं सोडा नहीं डालती हूँ। मैंने इसके लिए इसमें डाल दिया है दो चम्मच तेल। इसे बिल्कुल सॉफ्ट बनते हैं क्योंकि हमें इसे सब्ज़ी में डालना है। सब्ज़ी बनने के बाद ये सॉफ्ट हो जाते हैं सब्ज़ी में डालने के बाद। देखिए इस तरह से मैंने सारे मुठिए बना लिए हैं। अब बारी आती है तलने की। ये है तेल गरम और अब इसे मैंने धीमा करके इसमें सारे मुठिए में एक एक करके डाल रही हूँ। यहाँ पर तेल जितना है उस हिसाब से आप मुठिए डालिए। मुठिए बहुत ज़्यादा मत डालिएगा वरना तेल एकदम से ठंडा हो जाएगा और मुठिए आपके अच्छे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ आठ एक मुठिए डाल दिए हैं और इसे तलने में टाइम लगता है, आप इत्मीनान से इसे समझ लीजिए तीन से चार मिनट आराम से लगेंगे। देखिए इस तरह का कलर है। अभी हमें और इसे तलना है और आँच एकदम धीमी रखिए और इस तरह से तलते रहिए और ये एकदम कुरकुरे से बनकर रेडी हो जाएंगे। और जब हम इसे सब्ज़ी में डालते हैं तो ये एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे और आप इसे इस तरह से भी खा सकते हैं। आप इसमें चाहें तो हरी मिर्च का पेस्ट डाल सकते हैं और इसमें तिल की क्वांटिटी आप ज़्यादा डालें, बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पर ये बन के तैयार हो गए हैं। इसे मैंने किचन टॉवल में निकाल लिया है और देखिए बिल्कुल अच्छे से ये रेडी हो चुके हैं। और आप भी इस तरह से बनाइए और एंजॉय करिए और मुझे बताइए कैसे बने आपके मेथी के मुठिए।
यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और आपको यदि अच्छा लगता है चैनल तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।